हेलो गाइस, आज हम एक ऐसे स्टॉक के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं दोस्तों जिसका प्राइस केवल अफवाहों के दम पे गिरा था। देखिए, जब कोरोना वायरस आ रहा था तो बहुत सारे ऐसी अफवाह फैलाई जा रही थी कि जो कोरोना वायरस फैलने का जो मेन सोर्स है दोस्तों वो है चिकन, मतलब कि दोस्तों चिकन मटन। और उसकी वजह से क्या हुआ दोस्तों, यहाँ पर जितने भी चिकन है उनके डिमांड में और प्राइस में, सप्लाई में, हर एक चेन में दोस्तों गिरावट आया और लगभग सिक्सटी परसेंट तक गिरावट हो चुका था। अगर अब आप देखते हैं धीरे धीरे तो दोस्तों ये सेवेंटी फाइव के लेवल को भी क्रॉस कर दिया था, वो भी कब, 18 मार्च, यहाँ देख लीजिए 18 मार्च 2020 को। और उससे पहले अगर देख लेते हैं तो दोस्तों यहाँ देखिए 12 मार्च 2020 को 60% का इसका डिमांड गिरा था और धीरे धीरे तो इसका डिमांड पूरा खत्म ही हो गया था 18 मार्च तक दोस्तों 75% के आसपास। लेकिन आज के डेट में दोस्तों कोरोना वायरस तेज़ी से फैल रहा है। लगभग अगर हम देखें तो आज के डेट में टेन थाउजेंड, मतलब कि 24 आवर्स में दोस्तों 10,000 लोगों को पीड़ित हो जा रहे कोरोना वायरस से। लेकिन आज आपको ये न्यूज़ आते हुए नज़र नहीं आएगा कि because of chicken corona virus फैल रहा है। तो दोस्तों ये एक अफवाह था चाइना की तरफ से या किसी और की तरफ से, इसी की वजह से दोस्तों जितने भी इसके प्रोडक्ट्स थे उसके शेयर में काफ़ी ज़्यादा गिरावट है। और अब दोस्तों इतनी स्पीड से ये ऊपर जा रही है कि हमारे हाथ में आना थोड़ा मुश्किल हो जा रहा है। अब दोस्तों हम किस स्टॉक के बाद, आ, बारे में बात कर रहे हैं वो है venkys इंडिया। इसके स्टॉक में आपको काफ़ी अच्छा प्रॉफिट देखने को मिलेगा क्योंकि ये जो कंपनी है दोस्तों ये डाइवर्सिफाइड एक्टिविटी करती है। अब किस किस में करती है वो हम देख लेते हैं। इसको जो सेक्टर्स है दोस्तों, सबसे पहले एस पी एफ एग है दोस्तों, चिकन एग है, और यहाँ पर अगर देखना चाहते हो तो हेल्थ केयर में भी है, हेल्थ केयर में भी, पोल्ट्री फीड में भी है दोस्तों, उसके इक्विपमेंट्स भी बनाता है, सोयाबीन भी दोस्तों, तो इतने सारे जो प्रोडक्ट बनाता है, ठीक है। ये कंपनी में आपको जो गिरावट देखने को मिली थी। तो दोस्तों अब जब दोस्तों ये न्यूज़ आया था, जब ये न्यूज़ आया था कि देखिए जब कि पोल्ट्री फार्म चाहे जो भी है चिकन के वजह से कोरोना वायरस तेज़ी से फैल रहा है, तब अराउंड थर्टी रुपीज़ पर के जी आपको दिया जा रहा था, पर के जी आपको दिया जा रहा था दोस्तों, ठीक है। और आज के डेट में ज़्यादा कुछ नहीं किया गया है, एक ज़ीरो और बढ़ा दिया गया है दोस्तों, बस एक ज़ीरो और बढ़ा दिया गया है। तो देखिए डिमांड कितनी तेज़ी से बढ़ रहा है। कोरोना वायरस आज के डेट में उसका जो ग्राफ है ऐसे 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 ऊपर जा रहा है, लेकिन दोस्तों चिकन का चिकन का डिमांड कैसे जाना चाहिए, अपोजिट जाना चाहिए था ना, बिल्कुल ऐसे हो जाना चाहिए था, ऐसे हो जाना चाहिए था फ्लैट, मतलब पूरा खत्म। लेकिन नहीं, आज के डेट में भी लोगों के पास वो डिमांड वापस आ चुकी है दोस्तों, और वो आना जाना भी स्टार्ट कर दिया। अब देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए मैं केवल आपको सिक्स मंथ का डेटा दिखाता हूँ, ठीक है। ये है सिक्स मंथ का डेटा दोस्तों। ये स्टॉक का प्राइस अगर लगभग आप देखोगे तो one thousand seven hundred eighty five rupees, मतलब दोस्तों टू थाउजेंड रुपीज़ का स्टॉक। और यहाँ पर देखिए जब आपको न्यूज़ आया था मार्च में, देखिए यहाँ पर आपको जब ये न्यूज़ आया था दोस्तों, ये देखिए मार्च, यहाँ पर दोस्तों फरवरी होगा, यहाँ देखिए जनवरी है, तो यहाँ पर ही फरवरी है दोस्तों, ठीक है। तो इस फरवरी में इस फरवरी में देखिए हम हमें जब यहाँ पर न्यूज़ आया था उसके बाद इसमें देखिए काफ़ी तेज़ी तेज तेज़ी से गिरावट देखने को मिली। लेकिन जब लोगों को ये कंफर्म हुआ कि ऐसा कुछ भी नहीं है और लोग तो ऐसे भी बोल रहे हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला, हाँ जो हो रहा है बस सोशल डिस्टेंस बना के रखो और कुछ भी नहीं है, ऐसे मतलब एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन रखना दोस्तों। और यहाँ पर देखिए डिमांड जो है धीरे धीरे वापस आना स्टार्ट हो गया और आज के डेट में दोस्तों थ्री हंड्रेड पर के जी बहुत सारे ऐसे जगह है वहाँ पर मिलना स्टार्ट हो गया। और गवर्नमेंट ने तो बता दिया सीधे सीधे कि जितने भी रेस्टोरेंट हैं, होटल्स हैं, उनको भी धीरे धीरे क्या किया जा रहा है दोस्तों, छूट दिया छूट दिया जा रहा है ओपन करने के लिए, ओपन करने के लिए। तो अब यहाँ पर डिमांड और तेज़ी से बढ़ सकती है। देखिए जो भी है या तो लोग घर में कंज्यूम करेंगे या तो बाहर में, लेकिन ऐसे स्टॉक्स में आपको तेज़ी देखने को मिलेगा। अगर आप स्टॉक्स में देखोगे दोस्तों तो ये स्टॉक जो है अच्छा खासा रिटर्न भी देता है। देखिए रिटर्न ऑन इक्विटी यहाँ पर देखिए ट्वेंटी सेवन पॉइंट यहाँ देख सकते हैं सेवन नाइन, मतलब कि दोस्तों ट्वेंटी एट क्या हम बोल सकते हैं, ट्वेंटी एट परसेंट के हिसाब से आपको रिटर्न ऑन इक्विटी दे रहा है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड। उसके बाद रिटर्न ऑन इक्विटी जो है दोस्तों ट्वेंटी टू परसेंट के हिसाब से आपको दे रहा है, जो कि ये काफ़ी अच्छा है। हाँ, मोर देन फिफ्टीन परसेंट होना चाहिए, मोर देन फिफ्टीन परसेंट अगर होता है और ट्वेंटी को क्रॉस कर देता है तब तो बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी अच्छा होता है दोस्तों। तो ऐसी कंपनी पर मेरे ख्याल से नज़र डालना चाहिए। और यहाँ पर देखिए आपको ये भी बताया जा रहा है कि दोस्तों यहाँ पर देखिए जो इसका डिमांड है ऐसा नहीं होगा कि मतलब लॉन्ग टर्म के लिए इसका जो डिमांड गिर जाएगा। ऐसे मतलब लोग अगर इसको खाना या कंज्यूम करना ये कर देंगे दोस्तों तो मुझे नहीं लगता कि ऐसा होने वाला है, सभी लोगों को चाहिए करके। और देखिए जब इसका प्राइस देखिए four hundred forty six percent के आसपास गया था तब बहुत अच्छा गेन किया था। तो जो भी लोग घर में हैं दोस्तों उनको भी ऐसा लग रहा है कि कब लॉकडाउन खुलेगा तो बाहर जाके एंजॉय करेंगे, चाहे जो भी दोस्तों एक मतलब अच्छी ज़िंदगी की तरह जाएंगे बाहर। तो मुझे लगता है कि ऐसे स्टॉक पे आपको फोकस करना चाहिए जहां पर आपको काफ़ी बड़ा प्रॉफिट देखने को मिलेगा ऐसे स्टॉक पर, ठीक है। venkys इंडिया लिमिटेड अभी जो इसका करंट Market प्राइस है दोस्तों केवल वन हंड्रेड टेन रुपीज़ है। हो सकता है कि ये वन हंड्रेड ट्वेल्व हंड्रेड कभी भी हो जाए, मतलब कुछ भी नहीं दोस्तों, इसमें डिमांड काफ़ी तेज़ी से आपको बाउंस बैक देखते हुए मिलेगा। तो मुझे तो लगता है यहाँ पर आपको काफ़ी बड़ा प्रॉफिट हो सकता है। अगर आप खरीदोगे तो आपको अच्छा खासा प्रॉफिट भी हो जाएगा। हो सकता है कि आने वाले दिनों में दोस्तों जब ये ऊपर जाएगा तो ट्वेल्व हंड्रेड को भी क्रॉस कर दे। तो देखिए थोड़ा बहुत होता है जब किसी परेशानी आती है, देखिए एक बैड न्यूज़ पूरे Market को हिला के रख देती है। लेकिन दोस्तों एक अच्छी न्यूज़ जैसे कि एक अफवाह भी होती है। अब वोडाफोन आइडिया में क्या हुआ था, गूगल ने बताया था कि मैं जाऊंगा, नहीं मतलब कंफर्मेशन नहीं हुआ था, लेकिन फिर भी दोस्तों वोडाफोन आइडिया का जो प्राइस है थर्टी फाइव परसेंट डे में, एक दिन में इंट्राडे में जंप मारा था कि नहीं, तो थर्टी फाइव परसेंट दोस्तों वोडाफोन आइडिया को जाने के लिए मुझे लगता है कि सेवन टू एट मंथ्स लग जाते हैं, around seven to eight months. लेकिन एक न्यूज़ ने, एक छोटी सी न्यूज़ ने दोस्तों वोडाफोन आइडिया को कहाँ आसमान पहुँचा दिया। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ ऐसे स्टॉक पर ध्यान रखो, आने वाले दिनों में यही स्टॉक आपको जो है बहुत अच्छा प्रॉफिट दे सकता है। और दूसरा जो स्टॉक है दोस्तों, ये स्टॉक में आपको जंप देखने को मिलेगा, मतलब तगड़ा जंप देखने को मिलेगा। इसलिए मैंने ये स्टॉक को आपको एक्सप्लेन नहीं किया, क्योंकि जो हमारे पेड सर्विस है दोस्तों उनको मैंने जो है टू हंड्रेड थर्टी फाइव रुपीज़ के आसपास ही मैंने दे के रखा है। और आज के रेट में दोस्तों टू हंड्रेड फिफ्टी है और आज मुझे तो लगता है कि दोस्तों ये सिक्सटी सेवेंटी को भी पार कर देगा, सिक्सटी सेवेंटी को भी पार कर देगा दोस्तों, क्योंकि इसमें आज, आज के रेट बहुत उछाल दिखने वाला है। क्योंकि देखिए अगर आप किसी भी स्टॉक को कब खरीदना, देखिए स्टॉक Market में यहाँ पे कब स्टॉक खरीदना चाहिए, जब स्टॉक का प्राइस गिरता है तब या स्टॉक का प्राइस ऊपर जाता है तब। लोग बोलते हैं कि जब जो स्टॉक का प्राइस ऊपर जा रहा है खरीदो, नहीं, मैं आपको ये बोलना चाहता हूँ कि अच्छे वैल्यूएशन वाले और क्वालिटी वाले स्टॉक खरीदो जो अंडर वैल्यूड है, वो भी तब जब स्टॉक का प्राइस गिर रहा हो। देखिए जब आप बुरे समय में साथ नहीं हो सकते किसी के, तो अच्छे समय में भी आप किसी के साथ होने के लायक नहीं हो पाओगे, ठीक है। तो मैं ये कहना चाहता हूँ दोस्तों, जब नीचे जा रहा है स्टॉक तो आप नीचे जड़ से पकड़ो, अगर ऊपर चले जाएगा आसमान से पकड़ोगे तो कभी भी गिर सकते हो। इसीलिए दोस्तों हमारे कस्टमर को ये जो स्टॉक है काफ़ी पहले दे दिया गया था, जब हालांकि उनको थर्टी फाइव रुपीज़ में दिया गया था दोस्तों टू हंड्रेड थर्टी फाइव में, तो उनको लॉस का भी सामना करना पड़ा था, लगभग टू हंड्रेड मान लीजिए ट्वेंटी फाइव रुपीज़ के आसपास, मतलब थोड़ी बहुत गिरावट तो हुई थी, लेकिन आज के डेट में उनको काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हो रहा है, काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है। तो हो सकता है तो अगर इसमें अगर आप खरीदारी कर पाओ तो थोड़ी बहुत कर सकते हो, क्योंकि ये थोड़ा बहुत हाथ से निकल चुका है, इसलिए मैंने इसके बारे में एक्सप्लेन नहीं किया, ठीक है, क्योंकि कुछ ऐसे होते हैं जो यूट्यूब में फ्री ट्रायल डेमो सैंपल के तौर पर दिया जाता है, और कुछ ऐसे हैं दोस्तों जो पेड सर्विस में दिया जाता है, वो यहाँ नहीं बताया जाता है, ठीक है। तो अब आते हैं मुद्दे की बात पे दोस्तों। यहाँ पर अगर आपको डीमेट अकाउंट ओपन करना है और डीमेट अकाउंट ओपन करने में कोई तकलीफ आ रही है या बिल्कुल आप नए हो तो दोस्तों डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है एंजल ब्रोकिंग का, आप एंजल ब्रोकिंग का नाम इंटरनेट में सर्च करके देख सकते हो कैसी कंपनी है। और यहाँ पर देखिए आपको अकाउंट ओपन करने का बिल्कुल फ्री चार्जेस है, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है आपको, मतलब कि यहाँ कोई डिसीजन लेने वाली बात नहीं है, आप ईजिली ओपन कर सकते हो, ठीक है। और ऊपर से यहाँ पर अगर आप डिलीवरी में काम करते हो दोस्तों तो भी फ्री है। हाँ, अगर आप इंट्राडे करते हो तो यहाँ पर आपको केवल ट्वेंटी रुपीज़ देना पड़ता है दोस्तों, जो हर जगह आपको लगता है। और यहाँ पर आपको एक एक्स्ट्रा सपोर्ट दिया जाएगा, जैसे कि मान लीजिए कुछ नए लोग होते हैं तो पैसा लगा देते हैं शेयर Market में किसी भी कंपनी में, जिससे उनको भारी नुकसान का सामना करना पड़ता है, ठीक है, भारी नुकसान का। अब क्या होता है दोस्तों, यहाँ पर उनको सपोर्ट दिया जाएगा कि हाँ आपको ये वाले स्टॉक खरीदना है, ये वाले स्टॉक खरीदना है, उनको हेल्प किया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ दोस्तों एंजल ब्रोकिंग की तरफ से ही आपको सपोर्ट दिया जाएगा। तो ये अच्छी बात है कि आपको धीरे धीरे मान लेते हैं कि आपने जिस स्टॉक को खरीदा वहाँ ज़्यादा नुकसान हो जाएगा, तो हो सकता है दोस्तों एंजल ब्रोकिंग आपको कुछ सोच समझ के देगा, तो वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा, ठीक है। तो पैसे मत डुबाइए, कुछ ना कुछ सीखिए, नॉलेज लीजिए और आगे जाइए, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके वहाँ से अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और दोस्तों मैंने जो भी स्टॉक के बारे में बताया, आप एक बार अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट जरूर कर लीजिए। और मिलते हैं आने वाले नेक्स्ट वीडियो में।